नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का V K study channel Allahabad पर हार्दिक स्वागत है। आज हम इस टॉपिक में टीईटी के बारे में बात करेंगे, यूपी टीईटी के बारे में, जो कि अमर उजाला में न्यूज आया था। तो देरी न करते हुए हम बात करते हैं टीईटी के बारे में, क्या क्या न्यूज़पेपर में है। तो हेडलाइन है इसका, नए साल में यूपी टीईटी करने की तैयारी। तो प्राथमिक स्कूलों में शिक्षा बनने की तैयारी कर रहे प्रतियोगियों के लिए खुशखबरी है। उत्तर प्रदेश शिक्षा पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी 2020 कराने का आदेश जल्दी जारी होने का संकेत है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय इसका प्रस्ताव काफ़ी पहले भेज चुका है और शासन से आदेश मिलने पर इंतजार किया जा रहा है। इस साल की परीक्षा नए साल की शुरुआत महीने में हो सकती है। संदेश जारी होते ही ऑनलाइन आवेदन आदि प्रक्रिया अगले माह में शुरू हो सकती है, यानी कि दिसंबर में परीक्षा ऑनलाइन की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। प्राधिकारी कार्यालय के अनुसार नवंबर माह में ऑनलाइन आवेदन लेना लेने की सिलसिला शुरू होगी। उसी समय परीक्षा का तारीख का भी ऐलान किया जाएगा। इस बार आवेदन 10 लाख से अधिक होने की उम्मीद है, क्योंकि इस परीक्षा में सफल होने वाले की तादाद काफ़ी कम रहती है। शनि सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि परीक्षा का आदेश जल्द मिलने की उम्मीद है। सरकार का है भारत भर्तियों पर जोर। योगी सरकार का भर्तियां कराने पर विशेष जोर है। प्राथमिक स्कूलों में नई शिक्षक भर्ती के लिए यूपी टीईटी जरूरी है। वैसे भी परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय वर्ष में एक बार इस परीक्षा का आयोजन कराता आ रहा है। इस बार कोरोना संक्रमण की वजह से विलंब हुआ। प्रस्ताव में दिसंबर अंत तक परीक्षा कराने की योजना थी। पहले अफसरों ने इस पर गौर नहीं किया, इसलिए परीक्षा जनवरी या फरवरी माह में फरवरी में हो सकती है। इसका मतलब हुआ कि अगले माह में यानी कि नवंबर में इसका ऑनलाइन शुरू होगा और उसी समय एग्ज़ाम डेट भी आएगा और इसका एग्ज़ाम डेट जनवरी फरवरी में माह में पड़ सकता है। आप लोग तैयारी करते रहें। अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हमेशा हम आप लोगों के लिए न्यूज़ लाते रहेंगे। धन्यवाद साथियों।